नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बिहार की सियासत को बखूबी समझना मुश्किल है, क्योंकि कहा जाता है कि बिहार की सियासत की जो तासीर होती है वो काफ़ी गर्म होती है, तभी तो इसे नहीं समझा जाता है। कब करवट बदल ले ये कोई नहीं जानता है। फिलहाल वही हालत बिहार में है। बिहार में विधानसभा के दो सीटों पर उपचुनाव होना है, एक सीट तारापुर और दूसरा कुशेश्वर स्थान। लेकिन इन दोनों सीटों पर फिलहाल महागठबंधन से एक तरीके से, भले ही औपचारिक घोषणा नहीं हुई हो, लेकिन एक तरीके से राजद और कांग्रेस अलग हो चुके हैं, क्योंकि दोनों ही सीटों पर दोनों ही दलों ने अपने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। लेकिन इन सबके बीच में सुर्खियों में फिलहाल एक व्यक्ति है और वो है तेज प्रताप यादव। लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल तेज प्रताप यादव फिलहाल देखे तो परिवार और पार्टी से बगावत कर चुके हैं। वो बैठकों में नहीं पहुंचते हैं, वो खुद अपने एक नई पार्टी का गठन कर लिया है उन्होंने, और इन सीटों पर उन्होंने प्रत्याशी तो नहीं उतारे, क्योंकि एक सीट पर तारापुर से उन्होंने प्रत्याशी उतारा था, लेकिन बाद में प्रत्याशी ही मुकर गया। खैर, अब समर्थन की बातें आ रही हैं कि वो किसी को समर्थन करेंगे। कुशेश्वर स्थान की सीट पर वो कांग्रेस प्रत्याशी का समर्थन करेंगे, चुनाव प्रचार भी कर सकते हैं, क्योंकि कुशेश्वर स्थान जो है उनके विधानसभा क्षेत्र से सटा हुआ है। तो ऐसे में पिछले दिनों जो बात हुई थी कांग्रेस के नेता से, जिनसे उन, उनकी मुलाकात हुई थी, उनकी बात हुई थी, उसके बाद ये कहा जा रहा था कि कांग्रेस प्रत्याशी का समर्थन करेंगे। हालांकि अब समर्थन कब करेंगे, चुनाव प्रचार कब करेंगे, फिलहाल इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन जहां एक तरफ तेज प्रताप यादव पिछले कुछ दिनों से काफी तेवर में थे, उनका तेवर अब ठंडा पड़ता हुआ दिख रहा है। जिस तरीके से उनको कह सकते हैं एक तरीके से तेज प्रताप यादव को ही मनाने के लिए जो खबरें आ रही थी, राबड़ी देवी दिल्ली से लालू प्रसाद यादव को छोड़ करके पटना पहुंची थी। पटना एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद वो सीधे तेज प्रताप यादव के आवास पहुंची थी। लेकिन ये जानकारी रही कि जैसे ही पता चला कि तेज प्रताप यादव से मिलने उनकी माताजी आने वाली हैं, तेज प्रताप यादव निकल गए। लेकिन बाद में जब मीडिया में ये खबरें सुर्खियां बन गई कि तेज प्रताप यादव अपने माता से नहीं मिले, अगले दिन जब वो अपनी जो रैली निकालने वाले थे, उस रैली के बाद पहले भी वो अपने माता का आशीर्वाद लेने नहीं पहुंचे थे, क्योंकि तेज प्रताप यादव ही ऐसे थे जो कोई भी कार्यक्रम से पहले अपने माता का आशीर्वाद जरूर लिया करते थे, लेकिन वो नहीं गए। जब ये खबरें सुर्खियां बटोरने लगी तो वो देर शाम अपने माता से मिलने गए, बातचीत हुई और खबरें ये भी आई कि उस वक्त उन दोनों के बीच में नोक-झोंक दिखा था। हालांकि वो दोनों ने अकेले ही मुलाकात की थी, बातचीत की थी, लेकिन जो खबरें हमें मिली थी उसके अनुसार यही कहा जा रहा था कि तेज प्रताप यादव का तेवर अपने माता के सामने भी कम नहीं होता दिख रहा है। उन्होंने कई सारे सवाल कर दिए और उन सवालों का जवाब नहीं मिलने के बाद वो नाराज होकर के घर से बाहर निकले थे और उसकी तस्वीरें दिखी थी। जब तेज प्रताप यादव राबड़ी आवास से बाहर निकले थे तो पत्रकारों ने उनसे मिलने की कोशिश जरूर की, बातचीत करने की जरूर की, लेकिन इतना ही नहीं, तेज प्रताप यादव के कई करीबी नेता इंतजार कर रहे थे कि जब तेज प्रताप यादव राबड़ी आवास से बाहर निकलेंगे तो उनसे मुलाकात करेंगे, लेकिन तेज प्रताप यादव की वो नाराजगी, वो गुस्सा भी दिखा, गाड़ी रुकी नहीं, तेजी से निकलती हुई अपने आवास पर पहुंच गए। लेकिन इन सब के बाद अब ये कहा जा रहा है या दिख रहा है, जो तस्वीरें दिखी है, तेज प्रताप यादव का जो तेवर है वो नरम हो गया है। अब नरम किस तरीके से हो गया है जरा सा हम ये भी आपको समझाते हैं। एक ट्वीट आया है, तेज प्रताप यादव ने एक ट्वीट किया है और बखूबी हम चाहेंगे विकास जरा सा इन ट्वीट को दिखाइए। तेज प्रताप यादव ने कुछ देर पहले अपने ट्विटर हैंडल से जो ट्वीट किया है वो ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही ट्वीट है और इस ट्वीट को देखिए। इस ट्वीट के बाद कई सारी बातें कही जा रही हैं। लालू प्रसाद यादव की उन्होंने तस्वीर साझा की है और लालू प्रसाद यादव के साथ में तेज प्रताप यादव के भांजे हैं और बगल में उन्होंने लिखा जो है, इस पूरे पोस्ट में उन्होंने लिखा है कि मेरे पिताजी जैसा मुख्यमंत्री और कोई नहीं हो सकता। देखिए, इसको लेकर के ऐसे देखा जा रहा है कि आखिर में तेज प्रताप यादव नरम क्यों हो रहे हैं। पिछले दिनों ये खबर आई थी कि तेज प्रताप यादव को खुद लालू प्रसाद यादव ने अब कह दिया था कि तुम्हें जो करना है करो। हालांकि ये सब जानकारी मिली थी, इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि हमारे पास भी नहीं है। जो हमें जानकारी मिली थी उसके अनुसार हम आपको बता रहे हैं। तो ऐसे में तेज प्रताप यादव की नाराजगी अपने भाई को लेकर के तो थी ही, उन्होंने सीधे तौर पर हमले नहीं बोले थे और ना ही उन्होंने परिवार में किसी लोगों का बगावत किया था। लेकिन जो उन्होंने आरोप लगाए थे, जो स्टार प्रचारकों की लिस्ट आई थी, उस वक्त भी उन्होंने आरोप लगाए थे कि उनके माता का, उनके बहन का नाम नहीं है। वो नाराजगी उनकी दिखी थी। उन्होंने कहा था कि मुझे भले ही अलग कर दिया गया हो, लेकिन इस लिस्ट में उन दोनों का नाम होना चाहिए था। और जिस तरीके से उनके बगावती तेवर रहे, चाहे जगदानंद सिंह को लेकर के या फिर पार्टी कार्यालय में पहुंचने के बाद जब वो कई सारे आरोप लगाए कि कई ऐसे लोग हैं जो पार्टी कार्यालय में लोगों का एक तरीके से कद्र नहीं होता है, पत्रकारों की वहां पर एक कद्र नहीं होती है, उन सारी बातों को लेकर के जो उन्होंने आरोप लगाए थे, उसके बाद कई बार जो दिखा था एक अलग नज़ारा दिखा था तेज प्रताप यादव का। हालांकि तेज प्रताप यादव कुछ ही दिनों से जो थे वो सुर्खियों में रहे, नाराजगी उनकी दिखी थी। उसके बाद ये खबर आ रही थी कि लालू प्रसाद यादव भी उनको मनाने की कोशिश करते जरूर नजर आए थे, लेकिन उसके बाद लालू प्रसाद यादव ने भी बाद में उन्हें छोड़ दिया, क्योंकि ये अनुमान भी लगाए जा रहे हैं, कयास भी लगाए जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि जब दो बार पार्टी कार्यालय में जो कार्यकर्ता थे उनका प्रशिक्षण शिविर चला, तब भी तेज प्रताप यादव वहां मौजूद नहीं थे। जिस पूरी सभा को लालू प्रसाद यादव ने संबोधित किया था, अगर लालू प्रसाद यादव उनसे नाराज नहीं होते, तेज प्रताप यादव से अगर एक तरीके से मुंह नहीं मोड़े होते तो ये जरूर जानकारी लेते कि तेज प्रताप यादव इस सभा में क्यों नहीं है, इस कार्यक्रम के दौरान क्यों नहीं है, क्योंकि उस कार्यक्रम जो चल रहा था, जो दो दिनों का प्रशिक्षण शिविर चला, दो बार चला और इसमें तेज प्रताप यादव नहीं दिखे। बड़े नेता थे, अब्दुल बारी सिद्दीकी थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, इसके अलावा और कई बड़े नेता थे, शिवानंद तिवारी थे, तो सभी लोग थे, लेकिन तेज प्रताप यादव नहीं थे। इसके बाद कई बार जो दोनों ही सीटों पर, यानी कि उपचुनाव के लिए होने वाले दोनों ही सीटों को लेकर के कई बार मंथन भी हुआ, उस मंथन में भी तेज प्रताप यादव नहीं थे। बैठक के बाद खुद तेजस्वी यादव दिल्ली निकल जाते हैं, तो ये सारी जानकारियां लालू प्रसाद यादव के पास पहुंच रही हैं, लेकिन तेज प्रताप यादव की यहाँ मौजूदगी नहीं होना यही दर्शा रहा था कि अब लालू प्रसाद यादव ने भी लगभग उनसे किनारा करने की बातें कही और पूर्ण रूप से समर्थन जो है पार्टी को आगे बढ़ाने, नए फैसले लेने, रणनीतियों को बनाने के लिए पूरी तौर पर आधिकारिक जो एक तस्वीरें देखने को मिल सकती है। हालांकि अब तक उसकी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, अभी भी राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ही हैं और सारे फैसले उन्हीं के देखरेख में हो रहा है, लेकिन लगभग सारे फैसले जो हैं वो तेज तेजस्वी यादव के द्वारा ही लिए जा रहे हैं। बड़े जो भी बैठकें हो रही हैं अध्यक्षता तेजस्वी, तेजस्वी यादव की ही हो रही हैं, लेकिन अब नाराजगी जो है तेज प्रताप यादव की वो इसी तस्वीरों को लेकर के समझी जा रही है, जो कयास लगाए जा रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि अब कहीं ना कहीं नाराजगी जो है तेज प्रताप यादव को भारी पड़ने लगी है, क्योंकि उन्हें लगने लगा है कि अब वो अलग थलग हो रहे हैं। उन्हें लगने लगा है कि अगर पिता, जो पिता है उनके पिता का साया अगर उन्हें साथ नहीं देता है राजनीतिक क्षेत्र में, अगर पिता का साथ उन्हें नहीं मिलता है तो उनके आगे का जो सफ़र होगा वो मुश्किल भरा हो जाएगा। और ऐसे में अब वो अपने पिता को याद कर रहे हैं और अब वो एक जो उनके अंदर में उनके पिता को लेकर के जो छवि है वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और बखूबी वो बता रहे हैं कि उनके पिता जैसा बेहतर मुख्यमंत्री कोई नहीं रहा। हालांकि जब से नाराजगी रही है तब से सत्तारूढ़ जो दल है वो बा, बार-बार तेज प्रताप यादव के समर्थन में कई बार बयान भी दे चुका है। यहाँ तक कि बिहार के डिप्टी सीएम ने ये कहा था कि राजनीतिक विरासत को संभालने के लिए अगर कोई अगर वारिस होना चाहिए लालू प्रसाद यादव का तो सही मायने में वो तेज प्रताप यादव हैं, लेकिन तेजस्वी को दे करके तेज प्रताप के साथ अच्छा नहीं किया गया है। लेकिन इन सबके बीच में अब क्या तेज प्रताप यादव का जो रवैया है वो एक तरीके से अब नरम होता दिख रहा है, तो इसके बाद तस्वीरें बदलने वाली हैं। सवाल ये बड़े हैं, कयास बड़े लगाए जा रहे हैं, ये सब कुछ देखना होगा। लेकिन इस ट्वीट के बाद सियासत में एक नई मोड़ दिख रही है। फिलहाल अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को Like करें, साथ ही साथ अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को Subscribe करें। नमस्कार।